आज रात के radha krishna के एपिसोड में आप देखने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा भव्य तरीके से श्री कृष्ण Duryodhan को सही मार्ग पर लाने की कोशिश करेंगे, जहां गार्ड इन्फॉर्म करेंगे श्री कृष्ण के आने का हस्तिनापुर में जाकर कि वो एक शांति दूत के तौर पर पांडवों का प्रस्ताव लेकर आ रहे हैं, तो वहीं वहां पर वनवास के अज्ञातवास के ख़त्म हो जाने के दौरान कैसे श्री कृष्ण ने उनका राजदूत बनकर, उनका शांति दूत बनकर उनके संबंध ठीक कराने की कोशिश करते हुए यहाँ पर पहल की है। लेकिन Duryodhan यहाँ पर श्री कृष्ण पर इल्ज़ाम लगाएगा कि ये ग्वाला सखा झूठ बोल रहा है और यहाँ पर पांडवों का अज्ञातवास और उनका ये वनवास पूर्ण हुआ ही नहीं। जैसे ही श्री कृष्ण के बारे में अपमानजनक बातें सुनी जाएंगी, वहाँ पर सभा में मौजूद सारे बड़े लोग Duryodhan को डांटेंगे और कहेंगे कि तुम्हें इस तरीके से श्री कृष्ण के बारे में बात नहीं करनी चाहिए, तुम्हें रिस्पेक्ट देनी चाहिए और उन्हें आप कहकर ही संबोधित करना चाहिए। जैसे ही श्री कृष्ण हस्तिनापुर में कदम रखते हैं, यहाँ पर द्रोणाचार्य और भीष्म, भीष्म पितामह हर कोई उनके स्वागत के लिए सज्ज हो जाता है। जैसे ही श्री कृष्ण आते हैं, विदुर बोलता है कि माफ़ कीजिएगा श्री कृष्ण, यहाँ पर हम सब उपस्थित हैं, लेकिन यहाँ पर युवराज Duryodhan नहीं है आपके स्वागत के लिए, लेकिन हम आपसे प्रार्थना करते हैं कि आप उसको क्षमा कर दीजिए नादान समझकर। श्री कृष्ण कहते हैं कि कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं यहाँ पर सिर्फ Duryodhan से मिलने नहीं बल्कि पांडवों का शांति दूत प्रस्ताव लेकर के आया हूँ। उसके बाद श्री कृष्ण अपने अमन और शांति के बारे में सभा में बात करेंगे और जैसे ही वो अपनी बात कंप्लीट कर ही रहे होंगे, वहाँ पर Duryodhan की एंट्री होगी और वो श्री कृष्ण की बेइज्जती करना शुरू कर देगा। यहाँ पर भीष्म पितामह और विदुर Duryodhan को वार्न करेंगे और कहेंगे कि वो अपनी ज़ुबान पर लगाम लगाए और जिस तरीके से श्री कृष्ण से बात कर रहे हैं वो द्वारकाधीश हैं, वो श्री कृष्ण हैं, उनके मान सम्मान का इस तरीके से उनका अपमान नहीं करना चाहिए। लेकिन यहाँ पर Duryodhan किसी की भी बात नहीं सुनेगा और श्री कृष्ण से कहेगा कि मैं एक राजा हूँ और यहाँ का भावी राजा मैं हूँ, इसके नाते मैं तुम्हें नमन नहीं, मैं तुम्हें वेलकम करने के लिए प्रणाम नहीं करूँगा, बल्कि तुम्हें मेरे आगे अपना सर झुकाना चाहिए। जैसे ही ये बात सुनती हैं राधा रानी, वो काफ़ी ज़्यादा क्रोधित हो जाती हैं और श्री कृष्ण से कहती हैं कि नहीं श्री कृष्ण, तुम्हें Duryodhan उकसा रहा है, शांति से काम लो, तुम वहाँ पर प्रेम का शांति का संदेश लेकर गए हो, इसीलिए अपने गुस्से को काबू रखो और श्री कृष्ण के बतौर ही सोचो और Duryodhan को क्षमा कर दो। श्री कृष्ण यहाँ पर अपने गुस्से का घूंट पीकर रह जाते हैं और वो शांति बनाए रखने के लिए Duryodhan से कहते हैं कि मैं शांति प्रिय हूँ, शांति करने के लिए, शांति बनाए रखने के लिए मुझे जो करना होगा मैं करूँगा। और वो Duryodhan के कहने पर उसे हाथ जोड़कर प्रणाम भी कर लेते हैं। ये देखकर Duryodhan बहुत ज़्यादा अहंकार में भर जाता है, लेकिन उसकी बदतमीज़ी यहाँ नहीं रुकती। श्री कृष्ण के बार-बार समझाने पर वो जैसे ही पांडवों के हक के लिए पांच राज्य, फिर पांच गांव और पांच हिस्से मांगते हैं, ये सारी बातें Duryodhan को नागवार गुजरती हैं। देखते ही देखते Duryodhan श्री कृष्ण को और भी ज़्यादा बेइज्जत करने लगता है और कहता है कि आखिर ये श्री कृष्ण है ही कौन, इसकी पहचान क्या है और ये किस औकात से यहाँ पर आया है। कृष्ण यहाँ पर शांत रहने की कोशिश करते हैं, लेकिन जैसे ही यहाँ पर Duryodhan मुंह बात करता है कृष्ण से, वो उसे चैलेंज करते हैं कि अगर उसे नक्षत्र और ज्ञान इतना ही है तो क्यों ना वो उनके कुछ सवालों का जवाब दे। और जैसे ही श्री कृष्ण Duryodhan पर सवालों की झड़ी बरसाते हैं, उस पर एक भी सवाल का जवाब नहीं बनता। यहाँ श्री कृष्ण सबके सामने ये सिद्ध कर देते हैं कि Duryodhan अभी राजा बनने लायक है ही नहीं, क्योंकि अभी उसे बहुत कुछ सीखना बाकी है। लेकिन Duryodhan तो यहाँ पर एक के बाद एक श्री कृष्ण को अपमानजनक बातों से संबोधित करता रहता है। लेकिन जैसे ही श्री कृष्ण यहाँ पर पांडवों के लिए पांच गांव का मांगने का प्रस्ताव रखते हैं, ये बात सुनकर वो आग बबूला हो जाता है और Duryodhan अपने सैनिक को चिल्लाता है और कहता है कि सुनो, मैं पांडवों को तुम्हारे कहने क्या किसी के कहने पर भी सुई की नोक के बराबर भी कोई धरती नहीं दूंगा। अगर उन्हें कुछ चाहिए तो युद्ध करके जीतना होगा, और रही तुम्हारी बात तो तुम्हें सबक सिखाने के लिए मुझे क्या करना है अच्छे से जानता हूँ। यहाँ पर Duryodhan कुछ ऐसा करने वाला है जिसके हाथों श्री कृष्ण मजबूर हो जाएंगे उसे उसका अंत करने के लिए। और यहाँ पर श्री कृष्ण उसे अपना रौद्र रूप दिखाते हुए अपना विशाल अवतार दिखाएंगे, जिसे देखकर Duryodhan को हर जगह श्री कृष्ण ही आएंगे नजर। और ये इंटरेस्टिंग एपिसोड आपको देखने के लिए मिलेगा कल रात के टेलीकास्ट एपिसोड में।